दोस्तों, अगर आपके इसमें Xiaomi brand का स्मार्ट टीवी है, चाहे वो Redmi series का हो या Mi series का, और आपको समझ नहीं आ रहा है कि स्मार्ट टीवी में कैसे सेटअप बॉक्स को सेटअप किया जाता है, चाहे आपके पास हैथवे ब्रांड का सेटअप बॉक्स है या किसी और ब्रांड का, तो आज के वीडियो आपको हम पूरी हेल्प करने वाले हैं कि कैसे फर्स्ट टाइम सेटअप बॉक्स को सेटअप करते हैं Xiaomi के स्मार्ट टीवी में। और इसमें हम ये भी कवर करेंगे कि अगर आपने अपने सेटअप बॉक्स को अपने स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट कर रखा है, मगर आप जब भी अपने स्मार्ट टीवी को ऑन करते हैं तो डायरेक्टली आपका सेटअप बॉक्स का चैनल व्यू नहीं होते हैं, आपको हर बार स्विच करना पड़ता है। तो उस प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व करें वो भी आज के इस वीडियो में हम आंसर करने वाले हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। अभी जो मैं सेटअप करने वाला हूँ वो हैथवे का सेटअप बॉक्स करूंगा। अगर आपके किसी और ब्रांड का भी सेटअप बॉक्स है तो उसमें भी सेम ही स्टेप्स फॉलो होते हैं। तो आपके पास होगा एक सेटअप बॉक्स, एक आरसीए केबल और एक पावर अडेप्टर। अगर आपको सेटअप बॉक्स के बैक साइड में दिखाऊं तो यहाँ पे लगती है केबल वायर जो आपके केबल ऑपरेटर के थ्रू आ रही होगी घर पे। यहाँ पे लगेगी आरसीए केबल और यहाँ पे लगेगा पावर एडेप्टर का कनेक्टर जो इस सेटअप बॉक्स को पावर प्रोवाइड कराएगा। तो सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आपको इस सेटअप बॉक्स को सेटअप करना होता है वॉल पे या जहाँ पे भी आप प्लेटफॉर्म में रखने वाले हैं। तो अगर आपके पास ऐसा कोई प्लेटफॉर्म है टीवी के नीचे तो आप वहाँ पे भी डायरेक्टली ऐसे प्लेस कर सकते हैं, और अगर आप वॉल पे लगाना चाहें तो वॉल पे भी लगा सकते हैं। तो अभी के लिए मैं अपने टीवी के इसको पीछे लगाने वाला हूँ वॉल पे, ताकि ये हाइड हो जाए। मुझे नहीं अच्छा लगता कि इस तरीके से केबल वायर वगैरह दिखाई दे, तो इसलिए मैं इसको टीवी के पीछे ही लगाने वाला हूँ। अब आपको लगा के दिखा देता हूँ मैं कहाँ पे प्लेस करूँगा। तो इसको मैं यहाँ पे प्लेस करने वाला हूँ। इसके लिए आप देखेंगे तो पहले मैंने मार्किंग्स लगा ली थी पेंसिल से, ताकि जब भी यहाँ पे टीवी आए तो ये टीवी के पीछे हाइड हो जाए सेटअप बॉक्स। अब आपको करना क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया था ये केबल ऑपरेटर के थ्रू केबल आ रही होती है, इसको इस वाली साइड पे कनेक्ट कर दें इस तरीके से। सेकंड स्टेप ये होता है कि जो इसके साथ आरसीए केबल मिलती है उसके एक कॉर्नर को ले, मतलब एक साइड को ले और कलर कोड के अकॉर्डिंग इसके पीछे प्लग कर दे। और जो सेकंड वाला साइड है कनेक्टर की, ये आपके टीवी में लगेगी अगेन कलर कोड के अकॉर्डिंग, मतलब रेड वाला रेड पे कनेक्ट होगा, व्हाइट वाला व्हाइट पे और येलो वाला येलो में। वैसे अगर आप यहाँ पे देखें तो मेरा पावर एडाप्टर वाला कनेक्शन रह गया है, इसको भी पीछे इसमें लगा देते हैं। तो मैंने इसको उस तरीके से लगा दिया। अब मैं करूँगा क्या, इसको यहाँ पे अटका देता हूँ जो मैंने क्लिप लगा रखी थी, ताकि ये सेटअप बॉक्स हिले ना, अपनी जगह पे अड़ा रहे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे क्लिप में फंसा दिया। अब मैं करूँगा क्या, अपने यहाँ पे वॉल स्टैंड पे टीवी को हैंग कर देता हूँ और बाकी आगे के कनेक्शन आपको दिखाता हूँ। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था, आपको यहाँ पे अपना आरसीए केबल कनेक्ट करना होता है जो सेटअप बॉक्स से आ रहा था, रेड पे रेड, व्हाइट पे व्हाइट और येलो पे येलो। टीवी को मैंने वॉल पे हैंग कर दिया और जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मुझे सेटअप बॉक्स को टीवी के पीछे हाइड करना था, तो उस तरीके से आप देखें अब टीवी के पीछे सेटअप बॉक्स इतना सही दिख रहा है और ये वही पोर्शन दिख रहा है जहाँ पे सेटअप बॉक्स के बटन्स वगैरह होते हैं और आपका रिमोट भी प्रॉपर सेटअप बॉक्स का वर्क करे। पावर देने के लिए मैंने किया क्या है, टीवी और सेटअप बॉक्स के जो पावर अडेप्टर था उसको एक साथ कनेक्ट कर दिया है। इससे होगा क्या, मुझे अलग अलग ऑन नहीं करना पड़ेगा। जैसे भी मैं ऑन करूंगा तो दोनों को एक साथ पावर सप्लाई जाएगी और मैं एक साथ दोनों को ऑन या ऑफ कर सकता हूँ। चलिए टीवी को ऑन करते हैं।
और देखते हैं कि जब मैं टीवी को ऑन करता हूँ तो क्या मुझे सेट टॉप बॉक्स के डायरेक्ट चैनल दिखाई देते हैं या वो पैच वॉल आते हैं। तो आप देखेंगे मुझे पैच वॉल वाली विंडो शो कर रहा है। अब अगर मुझे अपने सेटअप बॉक्स में जाना है, जिसको मैंने अपने दूसरे सेटअप बॉक्स के रिमोट से ऑन कर दिया है, तो मुझे इनपुट्स में जाना पड़ेगा। और यहाँ पे जो ऑडियो वीडियो वाला ऑप्शन होता है, जो कि आपने आरसीए केबल के थ्रू कनेक्ट किया था अपना सेटअप बॉक्स, तो आपको ऑडियो वीडियो वाला ये सिलेक्ट करना है। अगर आपके सेटअप बॉक्स में एचडीएमआई का ऑप्शन है और आपने एचडीएमआई केबल के थ्रू अपनी टीवी से कनेक्ट करके सेटअप बॉक्स, तो आप एचडीएमआई को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो मेरे केस में अभी मैंने आरसीए केबल से किया था, जैसे मैंने आपको दिखाया, तो मैं इसको सिलेक्ट करूँ तो आप देखेंगे घूम के डायरेक्टली आप सेटअप बॉक्स से कनेक्ट होके जो भी चैनल्स चल रहे होंगे वो यहाँ पे शो होंगे। तो अभी के लिए तो मैं आपको यहाँ पे डायरेक्ट चैनल्स नहीं दिखा पाऊंगा, क्योंकि अगर मैं आपको चैनल चला के दिखाऊंगा तो मुझे यहाँ पे कॉपीराइट स्ट्राइक आएगी। तो ये जो अभी ये सेटअप आप देख रहे हैं ये हैथवे का है, जो आपको मैंने पहले भी बताया था कि आज की वीडियो में हम हैथवे का सेटअप बॉक्स सेटअप करने वाले हैं, तो वो सेटअप हो गया है। मगर अभी इसमें एक प्रॉब्लम देखें, अगर मैं टीवी को ऑफ करूँ, मैंने रिमोट से ऑफ कर दिया, तो चलिए टीवी को ऑन करते हैं और देखते हैं कि लास्ट विंडो जो मैंने अपने सेटअप बॉक्स वाली छोड़ी थी क्या वो ही स्टार्ट होती है या नहीं। तो आप देखेंगे आपको फिर से यही पैच वॉल वाली विंडो आ रही है। तो ये बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाता है अगर आपके घर में एल्डर्स वगैरह हैं और उनको सेटअप बॉक्स के चैनल डायरेक्टली देखने हैं, उनको कोई मतलब नहीं है आपके स्मार्ट टीवी से, तो उस केस में ये जो ऑप्शन आपको मैं ऑप्शन दिखाने वाला हूँ वो आपको भी हेल्प करेगा, प्लस आपके घर में एल्डर्स हैं उनको भी हेल्प करेगा। तो आपको बेसिकली करना क्या होता है, आपको अपने स्मार्ट टीवी की सेटिंग्स में जाना होता है और सेटिंग्स में जाके आपको अगेन एडिशनल सेटिंग्स में ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना होता है और उसके बाद आपको यहाँ पे इनपुट्स का ऑप्शन दिखेगा, आप उसको सिलेक्ट कर ले। अब आप अगर यहाँ पे फिर से देखें तो जैसे आपको मैंने बताया था कि हमने आरसीए केबल के थ्रू अपने सेटअप बॉक्स को कनेक्ट किया था अपने स्मार्ट टीवी से, तो इसके लिए यहाँ पे वो कनेक्टेड शो कर रहा है एवी केबल के थ्रू। अगर आपने अपने सेटअप बॉक्स, अगर आपके मान लीजिए एचडी वाला है या 4K वाला कोई सेटअप बॉक्स है और आपने उसको एचडीएमआई केबल के थ्रू, यहाँ पे वो फिर एचडीएमआई वाले केबल को कनेक्टेड इनपुट में शो करेगा। तो Xiaomi के टीवी में एक अच्छा ऑप्शन आपको ये मिल जाता है, अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे उसी के नीचे कि stay on the previous source, मतलब आपने लास्ट सोर्स जो भी छोड़ा था, एचडीएमआई छोड़ा था या ऑडियो केबल के थ्रू कनेक्टेड डिवाइस छोड़ा था, तो हर बार वो उसी सेटअप पे जाएगा। तो अगर मैं इसको जैसे भी अनेबल कर दूंगा और मान लीजिए अभी मैं इसमें स्मार्ट टीवी में जाता हूँ और फिर से मैं इसके इनपुट में जाके ये कर देता हूँ, अभी के लिए इनपुट में गया और मैंने इसको ऑडियो वीडियो सेलेक्ट कर लिया। तो अब होगा क्या, इस ऑप्शन को अनेबल करने के बाद अब जितनी बार भी अपने मैं स्मार्ट टीवी को ऑन करूंगा हमेशा मुझे ये सीधा सेट टॉप बॉक्स के जो चैनल्स हैं उनमें जंप करेगा। तो इससे बेनिफिट ये होगा कि आपके घर में अगर एल्डर्स वगैरह हैं या अगर आप भी खुद परेशान रहते हैं कि बार बार कौन स्विच करे स्मार्ट टीवी के पैच वॉल से डायरेक्टली उसके सेटअप बॉक्स के, तो वो आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने उस ऑप्शन को अनेबल कर रखा है। अब चेक करते हैं तो फिर से मैं स्मार्ट टीवी को ऑफ कर देता हूँ।
अब चलिए फिर से स्मार्ट टीवी को ऑन करके देखते हैं कि मैंने जो ऑप्शन अनेबल किया था stay on the previous input वाले में, उसकी वजह से वो डायरेक्टली मुझे जंप कराता है सेटअप बॉक्स पे या पैच वॉल पे जंप कराता है। तो उसको ऑन कर देते हैं। तो आप देखेंगे डायरेक्टली ऑडियो पाल पे गया, जो मैंने सेटअप बॉक्स से कनेक्ट कर रखा था, डायरेक्टली आपका ये चलेगा। तो उस ऑप्शन को अनेबल करने से बेनिफिट ये हो रहा है कि आप जितनी बार भी टीवी को ऑन ऑफ कर लीजिए, हमेशा आपका सेट टॉप बॉक्स वाला ही विंडो आएगा। मगर मान लीजिए अगर आपको अपने स्मार्ट टीवी के फिर से पैच वॉल पे जाना है, तो जो आपका ये वाला बटन होता है आपके Xiaomi के रिमोट पर आता है सर्कुलर वाला, आप उसको एक बार प्रेस करेंगे तो आपकी ये पैच वॉल वाले विंडो पे चला जाएगा। तो दोस्तों अगर आपके इनमें फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। और आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।